Good afternoon everyone, आप सभी का फिर से स्वागत है कंपटीशन Community में। हम डील कर रहे हैं current affairs और आज हम डील करने वाले हैं कल जो हमने नेशनल और इंटरनेशनल current affairs देखा था जुलाई के तीसरे हफ्ते का, आज उस पर बेस करके हम क्या करने वाले हैं, एमसीक्यूज को सॉल्व करने वाले हैं और देखने वाले हैं कि हमारे एग्जाम में कैसे हमसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा होगा कौन सा, What is Manas recently seen in news. आप सभी से अनुरोध रहेगा आप अपने अपने कॉपीज में आंसर देते चलेंगे। हमारे लिए जुलाई के तीसरे हफ्ते में राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय कोई बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं है, लेकिन जितनी है वो एग्जाम उपयोगी काफी ज्यादा है, वेरी इंपॉर्टेंट है, इसलिए हमारे पास क्वेश्चंस भी आज ज्यादा नहीं है, है ना, लेकिन जो है वो काफी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला क्वेश्चन है what is Manas recently seen in news, यानी कि हाल ही में खबरों में रहा मानस क्या है। टोल फ्री मानव तस्करी विरोधी हेल्पलाइन, यानी कि toll free anti human trafficking helpline. Option number B हमारे पास में हो जाएगा anti narcotics service, anti narcotics email service, मादक पदार्थ विरोधी ईमेल सेवा। तीसरा ऑप्शन है anti terrorism toll free helpline number, या फिर आतंक विरोधी टोल फ्री हेल्पलाइन, या फिर इनमें से कुछ भी नहीं है, Manas, none of the above. तो मानस क्या है ये आप लोगों को बताना है। Toll free anti human trafficking helpline number, anti narcotics email service, anti terrorism toll free helpline number, मानव विरोधी हेल्पलाइन नंबर, मादक पदार्थ विरोधी हेल्प ईमेल सर्विस, आतंकवाद विरोधी टोल फ्री हेल्पलाइन, या फिर नन ऑफ द अबव। तो जो आंसर आप लोगों के लिए हो जाएगा, ये जो मानस है ये आपका एंटी नारकोटिक्स ईमेल सर्विस है ये, यानी कि मादक पदार्थ विरोधी ईमेल सर्विस है, जिसे हाल ही ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या किया है, लॉन्च किया है। अगला question very important, what is the full form of Manas? Manas का पूरा नाम क्या है, है ना? तो management and networking system option A, option B है मादक पदार्थ निषेध सूचना केंद्र, ऑप्शन नंबर सी है महिला एवं बाल नवाचार सूचना केंद्र, या फिर option number D none of the above. प्रबंधन और नेटवर्किंग प्रणाली, मादक द्रव्य निषेध सूचना केंद्र, महिला एवं बाल पोषण सूचना केंद्र, या फिर इनमें से कोई नहीं। मानस का फुल फॉर्म क्या है?
तो मानस का जो फुल फॉर्म है ये है आपका मादक द्रव्य निषेध सूचना केंद्र, मानस। और ये क्या है? It is an anti narcotic email service जिसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जुलाई के तीसरे हफ्ते में क्या किया है, लॉन्च किया है। इसी के साथ साथ एक टोल फ्री हेल्पलाइन नंबर भी, toll free helpline number anti narcotics, anti narcotics helpline number भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या की है, रिलीज की है। और ये नंबर क्या है ये आप लोग कमेंट सेक्शन में लिख करके बताएंगे। अगला जो है ये है हमारा question, which team emerged as overall champion of Copa America 2024, यानी कि जो 48वां संस्करण हुआ, 48th एडिशन हुआ किसका, कोपा अमेरिका का, जो क्या है आपका अमेरिका का सॉकर टूर्नामेंट, इसका ओवरऑल चैंपियन कौन बना है ये आप लोगों को बताना है। ऑप्शन नंबर ए है स्पेन, ऑप्शन नंबर बी है बोलीविया, ऑप्शन नंबर सी है ब्राजील, या फिर ऑप्शन नंबर डी है अर्जेंटीना। तो कोपा अमेरिका 2024 के फुटबॉल टूर्नामेंट्स को जीतने वाली कौन सी टीम या फिर कौन सा देश रहा है, स्पेन, बोलीविया, ब्राजील या फिर अर्जेंटीना, ये आप लोगों को बताना है। आंसर आप लोगों के लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अर्जेंटीना। और इसने अब तक कुल मिलाकर के 16 कोपा अमेरिका के क्या जीत चुका है, ये टाइटल्स जीत चुका है। ठीक है, चलिए अगला चलते हैं। Who amongst the following clinched gold medal at IISF Junior World Cup 2024। इसमें एक चीज और जोड़ लीजिएगा, who amongst the following Indian shooter, है ना, और ये आईआईएसएफ क्या, आईएसएसएफ क्या है, इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन। ये है आपका क्या, आईएसएसएफ द्वारा हाल ही में जूनियर वर्ल्ड कप का क्या किया गया था, आयोजन कराया गया था, जिसमें कौन से अमेरिका, कौन से इंडियन शूटर ने गोल्ड मेडल जीता है ये आप लोगों को बताना है। ए है भवतेज सिंह गिल, बी है सबीरा हैरिस, सी है दोनों ए और बी, यानी कि भवतेज सिंह ने भी और सबीरा दोनों ने ही गोल्ड मेडल जीता है, या फिर इनमें से कोई नहीं, किसी ने भी नहीं जीता है क्या गोल्ड मेडल। भवतेज सिंह, सबीरा हैरिस, दोनों या फिर कोई भी नहीं।
तो जो यहाँ पर आप लोगों के लिए जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कोई भी नहीं, क्योंकि ये जो भवतेज सिंह गिल हैं इन्होंने कौन सा जीता है? रजत पदक जीता है, सिल्वर मेडल। और जो सबीरा हैरिस हैं इन्होंने क्या जीता है? ब्रोंज मेडल जीता है, कांस्य पदक इन्होंने जीता है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, where was the I I I S S F junior world cup recently held? यानी कि I S S F द्वारा जूनियर विश्व कप कहां आयोजित कराया गया था? रोम, मिलान, ट्यूरिन या फिर पोर्पिटो? ये चारों ही आपके इटली के शहर हैं, रोम, मिलान, ट्यूरिन या फिर पोर्पिटो। कहां पर इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन द्वारा जूनियर वर्ल्ड कप 2024 का आयोजन कराया गया था? ये आप लोगों को जवाब देना है। ऑप्शन ए, बी, सी या फिर डी। इसका जवाब आप लोगों के लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पोर्पिटो। पोर्पिटो जो कहां पर है? इटली में है। यहां पर आप लोगों का जूनियर वर्ल्ड कप का आयोजन कराया गया था। अगला है बहुत important, which team emerged the overall champion of Euro Cup 2024? यानी कि जो यूरो कप 2024 का आयोजन हाल ही में जर्मनी में कराया गया था, उसका विजेता कौन रहा है, ये आप लोगों को बताना है। A Germany, B France, C Spain या फिर इनमें से कोई नहीं। जर्मनी, फ्रांस, स्पेन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका जवाब है हमारे पास में स्पेन। और स्पेन ने चार बार यूरो कप को जीतने का एक क्या बना लिया है, रिकॉर्ड बना लिया है, मैक्सिमम बार यूरो कप जीतने का। किसने? स्पेन ने। कितने बार जीता है? चार बार। और कहां आयोजन कराया गया था? जर्मनी में इसे आयोजित कराया गया था। अगला क्वेश्चन है, दुनिया का पहला ई स्पोर्ट्स ओलंपिक खेल कहां आयोजित कराए जाएंगे? E sports Olympic games are to be organised in which of the following places? Saudi Arabia, Jamaica, China या फिर इंडिया। ये जो ई स्पोर्ट्स ओलंपिक गेम्स है ये 2025 के जनवरी फरवरी में आयोजित कराए जाएंगे और ये दुनिया के पहले क्या होंगे, ई स्पोर्ट्स के ओलंपिक गेम्स होने वाले हैं। और आंसर आप लोगों के लिए हो जाएगा option number A, Saudi Arabia में इसे क्या कराया जाएगा, ऑर्गेनाइज कराया जाएगा। कहाँ? सऊदी अरेबिया में।
ठीक है, चलिए, Who amongst the following players clinched the Wimbledon Open 2024 men's title? निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी ने विंबलडन ओपन 2024 में पुरुष एकल का खिताब जीत लिया है? ऑप्शन ए है नोवाक जोकोविच, ऑप्शन बी है कार्लोस अल्कराज, ऑप्शन सी है रॉजर फेडरर या फिर ऑप्शन डी है आंद्रे अगासी। नोवाक जोकोविच, कार्लोस अल्कराज, रॉजर फेडरर या फिर आंद्रे अगासी, इनमें से कौन से वो व्यक्ति हैं जिन्होंने विंबलडन ओपन 2024 का पुरुष एकल का खिताब जीत लिया है? इससे पहले इसी साल होने वाले जो फ्रेंच ओपन के टूर्नामेंट थे उसमें भी पुरुष एकल का खिताब इन्होंने ही जीता था और ये दोनों खिताब एक साल में जीतने वाले ये सबसे यंगेस्ट प्लेयर बन गए हैं और इनका नाम है क्या? Option number B, Carlos Alcaraz. ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who amongst the following player clinched the Wimbledon Open 2024 women's single title? मतलब निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी ने विंबलडन ओपन 2024 में महिला एकल का खिताब जीत लिया है? जिसमें कार्लोस अल्कराज जीते हैं विंबलडन में, उसी में ही कौन सी महिला रही हैं जो विमेन सिंगल या फिर महिला एकल का खिताब जीती हैं? और ये महिला एकल का खिताब इन्होंने पिछले साल भी जीता था, यानी 2023 में विंबलडन ओपन का जो, जो आपके विजेता रही हैं वही इस बार भी विंबलडन ओपन की विजेता रही हैं। और ये कौन है? ये है आपकी, माफ कीजिएगा, एक ही देश से पिछले साल भी विंबलडन ओपन जीता गया था, उसी देश की खिलाड़ी इस बार भी जीती हैं। और ये कौन सा है? चेक रिपब्लिक की बारबरा क्रेजिकोवा, है ना। पिछले बार किसी दूसरी खिलाड़ी ने जीता था, लेकिन ये दोनों ही एक ही नेशन से हैं और वो है कौन सा? चेक रिपब्लिक। तो इस बार किसने जीता है? Option number A, Barbara Krejcikova ने। अगला जो क्वेश्चन हमारे पास में है यह है, who amongst the following has recently been appointed as sub regional representative of South Asia by Asian Paralympic Committee? Asian Paralympic Committee के माध्यम से साउथ एशिया, दक्षिणी एशिया का प्रतिनिधि किसे चुना गया है ओलंपिक्स में, ये आप लोगों को बताना है। ऑप्शन नंबर ए है Joginder Singh Bedi, option number B है दीपा मलिक, ऑप्शन नंबर सी है भीमराव केसारकर या फिर ऑप्शन नंबर डी है आपके मुरलीकांत पेटकर। इनमें से कौन से वो व्यक्ति हैं जिन्हें दक्षिणी एशिया का क्या बनाया गया है, प्रतिनिधि चुना गया है एशियन पैरालंपिक कमेटी के द्वारा? जोगिंदर सिंह बेदी, दीपा मलिक, भीमराव केसारकर या फिर मुरलीकांत पेटकर।
तो जवाब इसका हो जाएगा option number B, Deepa Malik, जो भारत की पहली महिला क्या है, पैरालंपिक मेडलिस्ट हैं। पैरालंपिक में मेडल जीतने वाली भारत की पहली क्या है, महिला है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, who amongst the following became the new prime minister of Nepal? निम्नलिखित में से कौन नेपाल के नए प्रधानमंत्री बनाए गए हैं या फिर चुने गए हैं? KP Oli, option number B Pushpa Kamal Dahal, option number C है Sher Bahadur Deuba, option number D है सुशील कोइराला। केपी ओली, पुष्पा कमला दाहाल, शेर बहादुर देउबा या फिर सुशील कोइराला, इनमें से कौन वो व्यक्ति हैं जिन्होंने क्या किया है, नेपाल के नए प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है? तो यहाँ पर आप लोगों का जो जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा option number A, K P Oli. और इन्होंने पुष्पा कमला दाहाल को पराजित करके क्या किया, या फिर ये बोला जाए इसके पहले जो प्रधानमंत्री थे वो कौन थे, पुष्पा कमला दाहाल। तो यहाँ पर खत्म होता है हमारे लिए वे सभी समसामयिकी जो राष्ट्रीय अंतरराष्ट्रीय स्तर पर हमारे लिए महत्वपूर्ण है, एग्जाम उपयोगी हैं, उनके ऊपर क्या आधारित बहुविकल्पीय प्रश्नों की एक श्रृंखला। आगे current affairs के लिए हमारे साथ बने रहिए। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन कम्युनिटी के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO.